कैसे हैं? स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel open study area पर। दोस्तों, बिहार BPSC शिक्षक भर्ती 2.0 में सबसे बड़ी अगर कठिन कोई समस्या रही है कैंडिडेट के सामने, वो अब तक जो एग्जाम्स है उसमें यही कठिनाई दिखाई दे रही है कि हिंदी को लेकर जो qualifying paper है उसको लेकर के सभी व्यक्ति जो है, सभी कैंडिडेट चिंतित होते हो जाते हैं, समस्या खड़ी हो जाती है, क्योंकि वे सभी लोग जो हैं सामान्य तरीके से व्याकरण वगैरह का अध्ययन किए होते हैं और इसको कोई टीचर्स भी बताया नहीं रहता है, वहाँ से क्वेश्चंस पूछ करके आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया जा रहा है। इसी को ध्यान में रख करके आज के इस वीडियो में हम वो सारी क्वेश्चंस जो आपकी कंफ्यूजन पैदा कर रही है एग्जामिनेशंस में उसको समेटा है। जो आप एग्जाम देने जाने वाले हैं, जो भी पीआरटी के हों, पीजीटी के हों, जिनके भी एग्जाम्स बाकी हैं, वे इन वीडियो को, इस वीडियो को शुरू से अंत तक सौ क्वेश्चंस करीब करीब होंगे, इसको ध्यान से देख लीजिए। सारे क्वेश्चंस यहीं से आपको नज़र से आएंगे। और रही बात संधि, समास और ये सभी विच्छेद वगैरह पढ़ते हैं, वो आसानी पूर्वक आप उसमें कर लीजिएगा, उसमें कोई दोहराए नहीं रह रहा है। जो प्रश्न भाषा से संबंधित ये वाली रह रही है उसको ध्यान से थोड़ा देख लीजिएगा, एक एक करके देखिए। शुरुआत करते आदि काल को वीरगाथा काल किसने कहा, ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। इसका सही आंसर होगा कि आदि काल को वीरगाथा काल जो है वो पंडित रामचंद्र शुक्ला ने कहा था, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। ये प्रश्न सभी वही प्रश्न है और जो आपको चौंका रहे हैं एग्जामिनेशंस में। मानक हिंदी से क्या तात्पर्य है, प्रश्न ध्यान में रखिएगा कि मानक हिंदी का मतलब क्या होता है। सही आंसर है आदर्श के रूप में हिंदी का स्वीकार्य रूप ही मानक हिंदी के रूप में जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल वही सभी क्वेश्चंस हमने इसमें सेट किया है। हिंदी किस परिवार की भाषा मानी जाती है, तो हिंदी जो है दोस्तों भारोपीय परिवार की जो है एक भाषा मानी जाती है, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, प्रश्न देखिएगा ध्यान से कि विश्व की भाषाओं को कितने परिवारों में बांटा गया है। इसका आंसर जो है बारह हो जाएगा। कहीं कहीं मैंने सोलह भी देखा है, लेकिन मैंने बारह ही पढ़ा है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। इसको छोड़ दीजिए, आगे बढ़ते चलते हैं। छठा नंबर क्वेश्चन देख लीजिए। छठा नंबर क्वेश्चन आपके सामने कि विभाषा किसे कहते हैं। प्रश्न है कि विभाषा के नाम से किसे जानते हैं, तो हिंदी क्षेत्र की प्रमुख बोलियों को विभाषा के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल इस सौ क्वेश्चनों को आप बिल्कुल ध्यान से देख जाइए, कोई कठिनाई आपको एग्जाम्स में होने वाली नहीं है। ऐसे भी पिछले एग्जाम्स जो हुए हैं उनमें से जो बच्चे हमारे इस वीडियो को देखे हैं कैंडिडेट्स, वो जानते हैं कि क्या पावर है open study area YouTube channel में हिंदी और अंग्रेजी के मामले में क्वालिफाइंग कोई नहीं, मतलब ऐसा नहीं है कोई डिसक्वालीफाई हो जाए जो हमारे इस चैनल से जुड़ा हो और देखा हो। प्रश्न है, भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ? Andhra Pradesh, option number C इसका कर दीजिएगा, ध्यान से देखिएगा। प्रश्न है कि बघेली किसकी बोली है, तो बघेली निम्नलिखित में से किसकी बोली है? आठवें का ऑप्शन नंबर आपके सामने सी हो जाएगा। बघेली जो है पूर्वी हिंदी की एक बोली मानी जाती है। नौवें नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, भाषा एवं लिपि से संबंधित कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं उसको देखिएगा। गोवा की स्वीकृत राजभाषा निम्नलिखित में से कौन सी है, तो गोवा की स्वीकृत जो, जो राजभाषा है उसका नाम कोंकणी है, याद रखिएगा।
दसवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि विश्व की सबसे प्राचीन भाषा निम्नलिखित में से कौन सी है? तो विश्व की सबसे प्राचीन भाषा जो दिए गए ऑप्शंस हैं उसमें जो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ग्रीक को विश्व की सबसे प्राचीन भाषा बोली जाती है, याद रखिएगा प्राचीन भाषा बोली जाती है। अगला प्रश्न है कि सर्वप्रथम भाषा का प्रयोग किस रूप में हुआ? तो सबसे पहले भाषा का प्रयोग जो है वो सांकेतिक रूप में किया गया है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों बारहवां नंबर की भाषा को के लिखने का ढंग क्या कहलाता है? तो भाषा के लिखने का ढंग निम्नलिखित में से बारह नंबर का ऑप्शन नंबर सी कह दीजिएगा, इसको लिपि के नाम से जाना जाता है। एक भी क्वेश्चन छोड़ करके मत जाइए और बस इस वीडियो को देख लीजिए, चुपचाप चले जाइए। अगर आपका अंग्रेजी नहीं भी होता, और अंग्रेजी तो बिल्कुल स्लो आ रहे हैं, जो कठिनाइयाँ उत्पन्न कर रही है वो हिंदी के क्वेश्चन हैं, कंफ्यूज मत होइए, डरिए नहीं। राष्ट्रभाषा निम्नलिखित में से कौन सी है? तो राष्ट्रभाषा के रूप में किसको जानेंगे? तो तेरह नंबर का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बहुसंख्यक देशवासियों द्वारा प्रयोग की जाने वाली भाषा को हम लोग राष्ट्रभाषा के नाम से जानेंगे। पृथ्वीराज रासो का रासो किस भाषा में रचित किया गया है? तो पृथ्वीराज रासो जो है वह किस भाषा में रचित किया गया है? चौदह नंबर क्वेश्चन अगर आपके सामने ऑप्शन नंबर बी ऐसे भोजपुरी दिखाई दे रहा है, लेकिन आपको अगर भोजपुरी नहीं रहे तो हिंदी इसको कर लीजिएगा, उसका एक थोड़ा सा अलग रूप उसमें प्रयोग कर दिया गया, तो हिंदी आप जरूर इसको करिएगा अगर ये नहीं रहे तो। थोड़ा देख लेते हैं भारत भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? रखिएगा प्रश्न आपके सामने कि भारतवर्ष में हिंदी को आप किस भाषा में रखिएगा, तो यह जो हिंदी जो है दोस्तों वह एक राजभाषा के रूप में प्रयोग की जाती है। भारतवर्ष में हिंदी का प्रयोग राजभाषा के रूप में की जाती है, राष्ट्रभाषा भी इसको कहेंगे। तो राजभाषा अगर देख लेंगे एक तरह से देखा जाए तो भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? राजभाषा तो है ही, लेकिन आप ये करिएगा राष्ट्रभाषा के रूप में किसको रखते हैं तब हिंदी कीजिएगा, लेकिन हिंदी को किस रूप में रखेंगे तो हमारे भारतीय संविधान में यह राजभाषा का काम जो है करती है। पंद्रह नंबर का ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होना चाहिए, हो जाएगा, होना ही नहीं चाहिए। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन किया गया है? तो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में जो है दोस्तों वह वर्णन किया गया है, वह हिंदी के विकास के लिए निर्देश उसमें दिए गए हैं संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में। आराम से देखिए, प्रश्न आपके सामने है कि भाषा की सबसे बड़ी इकाई क्या है? इकाई क्या है? तो भाषा की सबसे बड़ी इकाई निम्नलिखित में से सत्रह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। वाक्य जो होता है, क्योंकि वाक्यों के बनने से ही एक साहित्य का निर्माण हो जाता है। अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा था? यानी अपभ्रंश को पुरानी हिंदी के नाम से किसने जाना? चंद्रधर शर्मा गुलेरी को अपभ्रंश के लिए पुरानी हिंदी कहा था। उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है और प्रश्न है, एक प्रश्न कहता है कि भाषा का प्राचीन रूप किस ग्रंथ में मिलता है? भाषा का प्राचीनतम रूप किस ग्रंथ में मिलता है? उन्नीसवें का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऋग्वेद में जो है भाषा का प्राचीनतम रूप मिलता है। बीसवां नंबर क्वेश्चन है कि हिंदी गीत काव्य गीति काव्य का जनक निम्नलिखित में से किसे कहेंगे? तो बीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विद्यापति को हिंदी गीत काव्य का जनक माना गया है। वर्ण देखिएगा, वर्ण वर्ण एवं ध्वनि से क्वेश्चंस कैसे पूछे जा रहे हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, जो क्वेश्चंस आ रहे हैं उसको आप रिपीट तो कर ही रहे होंगे। बिना अवरोध के उच्चारित होने वाली वर्ण को निम्नलिखित में से क्या कहेंगे? एक इसका ऑप्शन नंबर सी जो है स्वर के नाम से जानेंगे। अगला प्रश्न है प्यारे दोस्तों, वह है प्रश्न की उच्चारण स्थान की दृष्टि से क वर्ग के सभी वर्ण क्या कहलाते हैं। उच्चारण स्थान की दृष्टि से क वर्ग के सभी वर्ण निम्नलिखित में से क्या कहलाते हैं? बाईस का ऑप्शन नंबर जो होगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसको तो उच्चारण स्थान की दृष्टि से क वर्ग जो है, क जो है वह कंठ्य वर्ण के नाम से जाना जाएगा। अगला प्रश्न है कि हिंदी वर्णमाला में मूल स्वर कितने होते हैं? तो हिंदी वर्णमाला में मूल स्वरों की जो संख्या होती है वह दोस्तों ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा कि हिंदी वर्णमाला में मूल स्वरों की संख्या चार होती है। आगे बढ़ते चलते हैं, अगला क्वेश्चन है चौबीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन अयोग्यवाह है? तो निम्नलिखित में से किसको अयोवाग्य कहते हैं? तो विसर्ग है, संयुक्त व्यंजन है, या फिर हम इसको महाप्राण के नाम से जानते हैं। चौबीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यह एक विसर्ग के रूप में काम करता है, क्योंकि दोस्तों क अनुस्वार कन और क विसर्ग क, तो ये वाला ही योगवाह के नाम से जाना जाता है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि छह ध्वनि का उच्चारण स्थान निम्नलिखित में से कौन सा है? तो पच्चीसवें का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कि छह ध्वनि का उच्चारण स्थान जो है तालव्य यानी कि तालु होता है, च छ ज यानी कि इसको हम लोग तालव्य वर्ण के नाम से जानते हैं। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि हिंदी में ध्वनियाँ कितने प्रकार की होती है? तो हिंदी में ध्वनियों की संख्याएं जो होती है ऑप्शन नंबर ए, इसको दो पर भागों में बांटा गया है। आगे बढ़ते चलते हैं, अगला क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर की अनु अनुनासिक व्यंजन कौन हो कौन से हैं? अनुनासिक व्यंजक निम्नलिखित में से कौन सा है? सत्ताईस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, वर के पंचमाक्षर। याद रखेंगे अनु अनुनासिक व्यंजन कौन से हैं? तो अनुनासिक व्यंजन जो है सत्ताईसवें का ऑप्शन नंबर सी, वर के पांचवें अक्षर को अनुनासिक के नाम से जाना जाता है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि भाषा की सार्थक एवं लघुत्तम इकाई किसे माना जाता है? तो भाषा की सार्थक एवं लघुत्तम इकाई को ऑप्शन नंबर सी यानी कि इसको हम लोग शब्द के नाम से जानते हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा, और उनतीस नंबर क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। प्रश्न कहता है कि किस स्वर के उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है? अनुस्वार, अनुस्वार या अनुनासिक, इसमें से कोई नहीं। सही आंसर ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, उसको हम लोग प्लुत स्वर के नाम से जानते हैं, यानी कि ओम जो होता है ना, ये इसको जो है उच्चारण में दीर्घ स्वर के रूप में अधिक से अधिक प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ई इसका सही आंसर हो जाएगा, ओम इसका प्रयोग किया जाता है। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी होती है? तो हिंदी वर्णमाला में कुल स्वर जो है ऑप्शन नंबर ये टी जी जो है 6th to 8 वाले को हुआ था ना एग्जाम्स, उसी में ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या निम्नलिखित में से कितनी है? तीसवें का ऑप्शन नंबर दोस्त हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इसमें जो है तेरह बताई जा रही है। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या है तेरह, कहीं कहीं आप इसको ग्यारह भी देखेंगे, याद रखिएगा। उसके बाद देखेंगे तीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रखा गया है, तेरह बताया जा रहा है। हिंदी वर्णमाला की संख्या स्वर्ण वर्णों की संख्या तेरह, कहीं कहीं ग्यारह, तो जहाँ पर ग्यारह रहेगा ग्यारह कर दीजिएगा, और जहाँ पर तेरह होगा वहाँ पर तेरह कर दीजिए। दोनों में से कोई नहीं रहे तभी जाकर इनमें से कोई नहीं कीजिएगा। घबराइए नहीं है, मैं क्यों कह रहा हूँ इसको ध्यान रखिए, बीपीएससी का स्टैंडर्ड है साहब अपना। सार्थक खंड वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो सार्थक खंड वाले शब्द निम्नलिखित में से क्या कहेंगे? इसको हम लोग यौगिक के नाम से जानते हैं। अलग अलग कर दें जिसका उसको यौगिक कहेंगे, और जब सार्थक करेंगे, अलग अलग करेंगे तो नहीं होगा, तो उसको हम लोग रूढ़ कहते हैं, और अपना छोड़कर किसी दूसरे के बारे में बताएं तो उसको यौगरूढ़ के नाम से जानते हैं। बखान का तत्सम क्या है? बखान का तत्सम निम्नलिखित में से क्या है? सही आंसर है कि बखान का तत्सम जो होता है व्याख्यान होती है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बत्तीस नंबर तैंतीस नंबर क्वेश्चन दोस्तों कि कौन सा शब्द युग्म तत्सम की दृष्टि से अशुद्ध है? तो कहता है कि कौन सा शब्द युग्म तत्सम की दृष्टि से अशुद्ध है? तृणदंड, कपाट एकादश, वत्स परख, उपर्युक्त में से एक से अधिक सही है या उपर्युक्त में से कोई सही नहीं है। तैंतीस का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वत्स परख जो है यह जो है तत्सम और जो दृष्टि से यह गलत है, युग्म तत्सम की दृष्टि से। टकसाल का तत्सम तद्भव रूप क्या, तत्सम रूप क्या है? टकसाल जो होता है इसका तत्सम रूप निम्नलिखित में से क्या है? चौंतीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, इसको टंकशाला के नाम से जाना जाता है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि वकील किस भाषा का शब्द है? तो वकील निम्नलिखित में से पैंतीस का ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। वकील जो है अरबी भाषा का शब्द है, पैंतीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित शब्दों में योगरूढ़ शब्द कौन सा है? तो निम्नलिखित शब्दों में योगरूढ़ शब्द जो है ऑप्शन नंबर ए चक्रपाणि जो है यह एक योगरूढ़ शब्द है, क्योंकि यह अपना अर्थ विशेष यहाँ पर निर्धारित कर रहा है। प्रस्तर का तद्भव शब्द क्या है? तो प्रस्तर का निम्नलिखित में से तद्भव तद्भव शब्द क्या है? उसको पत्थर के नाम से जानते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ऐसे क्वेश्चनों पर ध्यान रखिएगा। साखी का मूल तत्सम शब्द क्या है? तो साखी का मूल तत्सम शब्द जो है दोस्तों वह अड़तीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इसको साक्षी के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ते चलती है, कमेंट करते रहिएगा, अगर कितने आपके सही हो रहे हैं जरूर हम जरूर हमें कमेंट करके बता दीजिएगा। गड़बड़ घोटाला कौन सा शब्द है? तो गड़बड़ घोटाला निम्नलिखित में से किस प्रकार के शब्द में प्रयोग किया जाएगा? उनचालीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यह देश शब्द के रूप में प्रयोग किया जाता है। चालीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि लाश शब्द किस मूल भाषा का है? तो लाश जो है वो किस मूल भाषा का शब्द है? चालीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यह तुर्की भाषा का एक शब्द है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, प्रश्न कहता है, प्रश्न को ध्यान से देखिएगा, संज्ञा और उसके भेद से कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसको ध्यान रखिएगा। कुंज में संज्ञा शब्द का भेद बताइए। तो कुंज में निम्नलिखित में से संज्ञा शब्द का भेद ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यह एक समूहवाचक जो है वह संज्ञा है। बयालीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि कोयला में संज्ञा शब्द का भेद बताइए। तो कोयला में संज्ञा शब्द का निम्नलिखित में से कौन सा भेद है? बयालीस का ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों कि बयालीस का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यह जातिवाचक संज्ञा का एक उदाहरण है।
बयालीस के बाद तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि सोना चांदी में संज्ञा शब्द का भेद बताइए। तो सोना चांदी में संज्ञा शब्द का भेद जो है वह जो है एक द्रव्य द्रव्यवाचक संज्ञा के नाम से जाना जाएगा। आगे प्रश्न है चौवालीस नंबर क्वेश्चन कि सुंदरता में संज्ञा शब्द का भेद बताइए। तो सुंदरता में संज्ञा शब्द का कौन सा भेद है? तो चौवालीस का ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, यह एक भाववाचक शब्द है। दोस्तों ये वही क्वेश्चन है जो बीपीएससी द्वारा पूछे गए हैं या पूछे जाने की आशंका है। सभी क्वेश्चन आपको समेट दिया गया है, इसको जरूर ध्यान से देखते चलिएगा। चैनल पर नए हैं तो एक तो काम जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि दो दिनों के बाद OPEN STUDY AREA जो है एकदम सटीक अपना कट ऑफ जो है जारी करेगा, जो हर एक विषय के साथ विश्लेषण के साथ ए टू जेड समझा करके क्यों ऐसा ही होगा और क्यों ऐसा ही होना चाहिए कट ऑफ, इन सारी चीज़ों का डिटेलिंग हम ले करके और उसके बाद आपके लिए कट ऑफ जारी करेंगे। तो ध्यान रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा और याद रखिएगा वही आपका कट ऑफ होगा। ध्यान रखिएगा, अभी जो चल रहा है उसको चलने दीजिए। देख रहे हैं हम भी लोगों को देख करके मिला रहे हैं कि लोग आखिर चला क्या रहे हैं। फिर हम दो दिन के बाद आपसे पूरा मुलाकात करते हैं, कल भी वीडियो आएंगी। बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है, शब्द में बुढ़ापा कौन सी संज्ञा है? 45 का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, सही आंसर है कि भाववाचक संज्ञा के नाम से जाना जाएगा। 46 नंबर क्वेश्चन आपके सामने, 46 नंबर क्वेश्चन है कि अमीरी गरीबी जवानी बुढ़ापा आदि शब्द में किस संज्ञा के अंतर्गत आते हैं? तो अमीरी गरीबी जवानी बुढ़ापा आदि शब्द किस संज्ञा के अंतर्गत आएंगे? 46 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसको भाववाचक संज्ञा के नाम से जाना जाता है। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संज्ञा है? तो सैंतालीस नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी जो है वह सैंतालीस नंबर का ऑप्शन नंबर बी, क्रोध जो है एक प्रकार की शब्द संज्ञा का रूप है, क्रोधी नहीं। याद रखेंगे। 48 नंबर क्वेश्चन है संज्ञा के रूप, संज्ञा के रूप रचना के आधार पर, तो संज्ञा के रूप रचना के आधार है क्या है? सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। सही आंसर है 48 का ऑप्शन नंबर सी, उपसर्ग प्रत्यय और संधि जो है संज्ञा की रूप रचना के आधार माने जाते हैं। 49 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि धिक्कार शब्द, याद रखें धिक्कार शब्द संज्ञा के किस भेद के अंतर्गत आएगा? 49 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यह एक भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत रखा जाएगा। पचासवां नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है? तो पचासवें का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि डकैती जो है एक प्रकार की व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग नहीं किया जाएगा। संज्ञा और सर्वनाम, सर्वनाम और उसके भेद से कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं इसको ध्यान से देखिएगा। प्रश्न कहता है कि हम क्या हैं, यह एक हम यानी कि क्या है, उत्तम पुरुष, निजवाचक या प्रथम पुरुष, यह दोस्तों उत्तम पुरुष है। इसी में से पूछा था कि निम्नलिखित में से मैं देख लेंगे, सॉरी यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, हम क्या हैं, यानी कि हम जो पूछा गया है तो हम निम्नलिखित में से क्या है, प्रथम पुरुष है, निजवाचक है, उत्तम पुरुष। तो हम यानी कि हम लोग, मैं, हम दोनों, ये होता है ना, ये उत्तम पुरुष के अंतर्गत ही आएगा। प्रथम पुरुष हालांकि यहाँ पर आंसर दिखाया जा रहा है, बट हम मुझे लगता है कि उत्तम पुरुष ही होगा, क्योंकि जो संस्कृत भाषा भी चले तो उसमें अहम, आवाम, वयम जैसे कि होता है ना, तो उत्तम पुरुष में ही आता है, तो हम जो है उसी में आता है।
यह कौन सा उप सर्वनाम है? यह जो है कौन सा सर्वनाम के अंतर्गत आएगा? बावनवे का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, निश्चयवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही आएगा। अगला क्वेश्चन है कि तू, तुम, आप या आदि हिंदी में कौन से पुरुषवाचक आते हैं? तो मध्यम पुरुष के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। तिरपन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं दोस्तों, चौवन नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। चौवन नंबर क्वेश्चन कहता है कल वह विद्यालय जाएगा, इस वाक्य में सर्वनाम को छांटिए। कल वह विद्यालय जाएगा तो कल वह विद्यालय जाएगा, तो इसमें निम्नलिखित में से कौन है? दोस्तों ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। वह जो है विद्यालय, वह जो है उसमें सर्वनाम के उपस्थित है। दोस्तों अभी तक हम लोग क्या देखे थे? संज्ञा सर्वनाम में हम लोग चौवन नंबर क्वेश्चंस तक देखे थे। थोड़ा सा आगे बढ़ गए हम स्क्रीन पर, थोड़ा सा इसको लेकर के चले आते हैं, फिर आपको पढ़ाने की अच्छे से कोशिश करते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन इस पचपन नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए, क्योंकि चौवन नंबर क्वेश्चन में वह वाला क्वेश्चन देखे थे। पचपन नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा। प्रश्न कहता है कि इनमें से कौन सर्वनाम पुरुषवाचक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा जो है पुरुषवाचक के रूप में नहीं प्रयोग किया जाएगा? कोई जो है यह पुरुषवाचक सर्व जो सर्वनाम है उसके रूप में प्रयोग नहीं किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न कहता है कि इनमें से कौन सा शब्द सर्वनाम नहीं है? कुछ क्या इधर, निम्नलिखित में से कोई नहीं, एक से अधिक है। तो सही आंसर है छप्पन का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, जो है दोस्तों वह इधर या एक प्रकार का सर्वनाम नहीं है, यह एक प्रकार का अव्यय के रूप में प्रयोग किया जाएगा। प्रश्नवाचक सर्वनाम का उदाहरण बताइए, तो प्रश्नवाचक सर्वनाम निम्नलिखित में से कौन से हैं? संतावन का option number option number B इसका सही आंसर हो जाएगा। प्रश्नवाचक सर्वनाम ये प्रश्न भी पूछा जाएगा और सर्वनाम के रूप में भी प्रयुक्त किया जाता है। अंठावन नंबर क्वेश्चन है कि मैं कुछ पुस्तकें लाया हूँ, इन्हें तुम रख लो, इस वाक्य में रेखांकित सर्वनाम जो है भेद बताइए। तो मैं कुछ पुस्तकें लाया हूँ, इनमें से तुम रख लो, इस वाक्य में जो है रेखांकित शब्द सर्वनाम का कौन सा रूप लेकर आएगा? तो इनमें तुम, तुम जो है इसमें से कौन सा प्रयोग किया जाएगा? अंठावन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इसको जो है अनिश्चयवाचक जो है इसमें प्रयोग किया गया है। इसमें इस मतलब पूरे वाक्य का भाव जो है अनिश्चयवाचक के रूप में आ रहा है, किसी निश्चित शब्द के लिए नहीं। निम्नलिखित में से प्रश्नवाचक, अभी अंठावन नंबर देखे थे ना, निम्नलिखित में से प्रश्नवाचक सर्वनाम का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है? तो प्रश्नवाचक सर्वनाम का उपयोग निम्नलिखित में से किस में हुआ है? तो सही आंसर है यह किसका घर है, यानी कि इसमें जो है क्वेश्चन मार्क लग जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। कुछ खा लो, इस वाक्य में कुछ कैसा सर्वनाम है? साठवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह जो है एक अनिश्चयवाचक सर्वनाम के रूप में प्रयुक्त किया गया है। दोस्तों विशेषण और उसके भेद से कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इसको ध्यान से देख लीजिएगा। प्रश्न आपके सामने है कि सार्वनामिक विशेषण, तो सार्वनामिक विशेषण कि, किसे कहते हैं? तो इकसठ का सही आंसर रहेगा संज्ञा के पहले लगने वाले को हम लोग क्या सार्वनामिक कहते हैं। ऐसा नहीं कि सर्वनाम के बाद में लगने वाले, ऐसा नहीं है, संज्ञा के पहले लगने वाले को सर्वनामिक कहते हैं। बीपीएससी का ये खेल है साहब, इसको समझ करके आगे बढ़ने की कोशिश करना है, वरना एग्जाम सेंटर के बाहर निकलने पर लोगों ने कहा कि मेरे तो सौ सही है, मेरे तो डेढ़ मतलब एक सौ दस सही है। जब आंसर की आया सब लोग आकर अटक गए साठ पर, पचपन पर, पैंसठ पर। ये खेल है साहब, इसी तरह कट ऑफ के साथ भी होने जा रहा है। विशेषण किस शब्द की विशेषता बताता है? तो विशेषण दोस्तों बासठवें का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, संज्ञा एवं सर्वनाम की जो विशेषता बताता है उसको विशेषण कहते हैं।
जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है वह क्या होता है? तो जिस शब्द की विशेषता बताई जाएगी उसे हम लोग विशेष कहेंगे और जो बताएगा उसको विशेषण कहते हैं, और दोनों मिल जाएंगे तो इसको कर्मधारय समास का निर्माण हो जाता है, आप सभी जानते हैं। किस वाक्य में अच्छा शब्द का प्रयोग विशेषण के रूप में हुआ है? निम्नलिखित में से वह कौन सा वाक्य है जिसमें अच्छा शब्द का प्रयोग जो है विशेषण के रूप में किया गया है? चौंसठ का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह स्थान बहुत अच्छा है। तो यहाँ पर अच्छा शब्द जो है यह विशेषण के रूप में प्रयोग किया गया है। आप देख रहे हैं OPEN STUDY AREA YouTube channel पर बिहार BPSC शिक्षक भर्ती 2.0 के लिए qualifying paper का महामैराथन हिंदी के क्वेश्चंस जो अब तक पूछे गए हैं और अगले एग्जाम्स में पीआरटी और पीजीटी में पूछे जा सकते हैं, उन सभी के संभावित प्रश्न और पिछले एग्जाम के क्वेश्चन। पशु शब्द का विशेषण क्या है? पशु शब्द का विशेषण निम्नलिखित में सही आंसर है, इसका विशेषण जो है पाशविक है। पैंसठ का ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। संस्कृति का विशेषण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो संस्कृति का विशेषण छियासठ का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, इसको सांस्कृतिक के नाम से जाना जाता है। आइए बढ़ते चलते सड़सठ नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? तो निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? सड़सठ का ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी फुफेरा जो है यह एक प्रकार का विशेषण के रूप में प्रयोग किया गया है। लक्ष्मण एक कुशल कार्य कार्यकर्ता है में विशेषण कौन है? तो लक्ष्मण एक कुशल कार्यकर्ता है, इसमें विशेषण निम्नलिखित में से कौन सा है? अड़सठ का ऑप्शन नंबर बी कुशल जो है इसमें विशेषण के रूप में प्रयोग किया गया है। आगे प्रश्न है कि यह लड़का भरा बड़ा भोला है, इसमें बड़ा शब्द कौन सा है? उनहत्तर का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यह एक प्रकार का सर्वनाम है। यह लड़का बड़ा भोला है, इसमें बड़ा शब्द क्या है? सर्वनाम के रूप में प्रयोग किया जाएगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर देख लीजिएगा, यह दृश्य अति सुंदर है, इसमें अति क्या है? सत्तर number question option number C हो जाएगा कि प्रविशेषण के रूप में प्रयोग किया गया है। सत्तर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि यह दृश्य अति सुंदर है, इसमें अति क्या है? तो यह प्रविशेषण, जो विशेषण की भी विशेषता बता दे उसको प्रविशेषण के नाम से जाना जाता है। अव्यय, अब अविकारी शब्द यानी अव्यय से भी क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिले हैं। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि लता बहुत अच्छा होती है, कहता है कि इसमें इसमें कौन सा अव्यय प्रयोग किया गया है? तो वाक्य में कौन सा अव्यय प्रयोग किया गया है? इकहत्तर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इसमें परिणाम परिमाणवाचक जो है विशेषण का प्रयोग किया गया है। अरे जरा इधर इधर तो आ, वाक्य में कौन सा अव्यय है? अरे जरा इधर तो आ, इस वाक्य में कौन सा अव्यय प्रयोग किया गया है? बहत्तर का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इसमें विस्मयादि बोधक का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने है कि कछुआ धीरे धीरे चलता है, इस वाक्य में क्रिया विशेषण को छांटिए। कछुआ धीरे धीरे चलता है, इस वाक्य में क्रिया विशेषण को छांटना है। तिहत्तर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, धीरे धीरे जो है वह क्रिया विशेषण है, क्योंकि यह जो है क्रिया की भी क्या बताता है, विशेषता बता रहा है। आगे प्रश्न है कि दो शब्दों या वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द कौन से शब्द कहलाते हैं? दो शब्दों या वाक्यों को जोड़ने वाले शब्दों को निम्नलिखित में से चौहत्तर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, इसको समुच्चयवाचक वाचक के नाम से जाना जाता है।
अगला प्रश्न है, प्रश्न कहता है दोस्तों कि उसने आंख फाड़ कर देखा, इस वाक्य में फाड़ कर निम्नलिखित में से क्या है? तो उसने आंख फाड़ करके देखा, इस वाक्य में फाड़ कर निम्नलिखित में से क्या आपको नजर आता है? पचहत्तर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसको हम लोग क्रिया विशेषण के नाम से जानेंगे। पचहत्तर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, प्रश्न कहता है कि निमित्त शब्द क्रिया विशेषण के किस भेद के अंतर्गत आता है? तो निमित्त शब्द जो है क्रिया विशेषण के किस भेद के अंतर्गत आएगा? छिहत्तर का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, हेतुवाचक शब्द के अंतर्गत इसको रखा जाएगा। आगे प्रश्न है कि अव्यय कितने प्रकार के होते हैं? तो अव्यय के अव्यय के प्रकारों की संख्या है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यह दोस्तों चार प्रकार की होती है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? तो निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द जो है क्रिया विशेषण के रूप में प्रयोग किया गया है? दोबारा इसको रिपीट कर दिया गया, धीरे धीरे इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिएगा, अंतिक और अंकित और अंकुर विद्यालय जाते हैं, इस वाक्य में और शब्द है, तो इस अंकित और अंक, अंकुर जो है विद्यालय जाते हैं, इस वाक्य में जो और शब्द है वह निम्नलिखित में से कौन सा? उनासी का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये समुच्चय बोधक शब्द के रूप में प्रयोग किए जाएंगे। अगला प्रश्न है कि नल बूंद बूंद टपक रहा है, वाक्य में रेखांकित है, तो नल बूंद बूंद टपक रहा है, उसमें अस्सी का ऑप्शन नंबर बी, यह जो है बूंद बूंद जो है यह क्रिया विशेषण के रूप में प्रयोग किया जाएगा। लिंग और उसके भेद से क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे? कवि शब्द सही का स्त्रीलिंग क्या है? तो कवि यत्री, इसमें इक्यासी का ऑप्शन नंबर मुझे लगता है कि कोई सही नहीं है, क्योंकि कवि यत्री होता है, कवि यत्री, कवि यत्री, कवित्री, कवित्री, इसमें थोड़ा सा आप लोग कमेंट करके बता दीजिए, कंफ्यूजन हो रही है कौन सा आंसर सही है। इक्यासी का ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, जल्दी से जल्दी कमेंट कर लीजिएगा। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है पुल्लिंग के रूप में प्रयोग किया जाएगा? बयासी का ऑप्शन नंबर सी बी हो जाएगा, बुढ़ापा जो है पुल्लिंग के रूप में प्रयोग किया जाएगा। तो दोस्तों निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से स्त्रीवाचक शब्द कौन सा है? तो निम्नलिखित में से स्त्रीवाचक जो शब्द है वो मुझे देखने से लगता है ऑप्शन नंबर ए बाला जो है यह एक प्रकार के स्त्रीवाचक शब्द के रूप में प्रयोग किया जाएगा। हिंदी में कितने प्रकार के, हिंदी में लिंग कितने प्रकार के होते हैं? तो हिंदी में लिंगों के वर्णन जो है वह दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी कि दो प्रकार का प्रयोग किया गया है। चौरासी का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हिंदी के अनुसार आपको बताना है। अगला प्रश्न है कि सुंदर शब्द इसका स्त्रीलिंग क्या है? तो सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग जो होती है दोस्तों पचासी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, इसको सुंदरी के नाम से जाना जाएगा। छियासी नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा, प्रश्न निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्द का चयन कीजिए। तो छियासी का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्थापना जो है एक प्रकार की स्त्रीलिंग शब्द है। आगे बढ़ते चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा रूढ़ शब्द उपस्थित है? सता, सतासी का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जल इसका राइट आंसर हो जाएगा, यह एक प्रकार का रूढ़ शब्द है। दोस्तों यही प्रश्न आया भी था एग्जाम्स में, ये प्रश्न रिपीट हो जाए हो सकता है। स्वतंत्र सत्ता धारण न करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो स्वतंत्र सत्ता न धारण करने वाले शब्दों को हम लोग जो दोस्तों क्या कहते हैं, अठासी का ऑप्शन नंबर बी, इसको यौगिक के नाम से जानते हैं। दोस्तों ऐसे तो क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, लेकिन अब आप जो है उस क्वेश्चनों को देख लीजिएगा। जो प्रश्न दो लेंदी क्वेश्चंस आ रहे हैं, बिल्कुल आपको तबाह करने वाले क्वेश्चंस जो आ रहे हैं ना, उस क्वेश्चन को मैंने आपके सामने रख दिया है।
उम्मीद करता हूं कि ये प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित होंगे और आसानी पूर्वक आप एग्जाम जो है क्वालिफाई कर जाइएगा। अब ज़्यादा क्वेश्चंस मत रखिए क्योंकि 9 नंबर ही पास मार्किंग चाहिए, हिंदी से ही आप पास कर जाइएगा। अंग्रेजी में अगर बिल्कुल भी अंग्रेजी नहीं आती आपको समझ में तो भी हमारी ये इंग्लिश की वीडियो आपका पार घाट लगा देगी। प्रश्न है कि जेठ शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? तो सही आंसर है जेठानी, इसको कहते हैं। नवासी तक रन देते, एक क्वेश्चन और देख लेते ताकि नब्बे हो जाए। गीदड़ का स्त्रीलिंग शब्द क्या है? तो गीदड़ का जो स्त्रीलिंग शब्द है उसको हम लोग ऑप्शन नंबर क्या कहेंगे, बी, इसको गीदड़ी के नाम से जानते हैं। तो बस आज के इस वीडियो में नब्बे क्वेश्चंस और भगवान करे, खुदा करे, परवरदिगार करे कि आपकी पार घाट ज़रूर लग जाए। शुक्रिया, जय हिंद।